आप हमें बताएँ सर कि ये जो नई किस्में हैं डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी है डी बी डब्ल्यू दो सौ बाईस है डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन हाल ही में आपने थोड़ा थोड़ा ट्रायल मोड में सब किसानों को दी है। तो ये किस्में 2021 में आज मार्च की तीन तारीख, चार तारीख हो गई है तो ये कैसा परफॉर्म कर रही हैं आपके फील्ड में या किसानों से क्या आपको फीडबैक आ रहा है?
ये जो तीन किस्मों का नाम आपने लिया है डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी है डी बी डब्ल्यू दो सौ बाईस है और डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन है। मैं बहुत से प्रदेशों में अलग अलग हिस्सों में देश के गया हूँ, उत्तर पश्चिम मैदानी क्षेत्रों में, और मैंने पाया है और किसानों का रिस्पांस भी मिला है कि जो तीनों किस्में हैं, ख़ास तौर से डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी और डी बी डब्ल्यू दो सौ बाईस का सीड हमने भारी मात्रा में दिया था। डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन का सीड थोड़ा लिमिटेड अमाउंट में किसानों को दिया था मिनी किट ट्रायल के तौर पे। इनका रिस्पांस बहुत आउटस्टैंडिंग है और जो किसान हैं इसके परफॉर्मेंस से काफ़ी प्रसन्न है। और आप अभी आपने देखा होगा पिछले दिनों में कि जो तापमान में थोड़ा बहुत बढ़ोतरी और घटाव हुआ है, उससे भी ये तीनों किस्मों में कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा है। मैं ऐसा मानता हूँ कि आने वाले दिनों में ये तीनों किस्में देश में राज करेंगी और भारत के गेहूं के उत्पादन को एक नए शिखर पर ले जाने में बहुत बड़ी इसमें एक कारक सिद्ध होंगे।
Information seekers, they are the gatekeepers of extension, you see, वो काम करते रहते हैं। तो उन्होंने हमसे पूछा कि हाल फिलहाल में 303 तो अभी आएगी, उनके पास एक दो साल लगेंगे, एक वैरायटी और आप शायद निकालने जा रहे हैं, उसका नाम है डी बी डब्ल्यू तीन सौ तेरह। तो आप उसके बारे में कोई बात करना चाहेंगे कि अभी अति गोपनीय है ये?
नहीं, गोपनीय तो सरकारी तंत्र में कुछ होता नहीं है। किसान भाइयों को मैं इतना कहना चाहता हूं कि ये 303 के बाद आने वाली सीरीज़ की किस्म है। तो सबसे पहले तो किसानों को 303 मिलेगी और 313 जैसा आप कह रहे हैं, और अन्य भी बहुत सी किस्में हैं, 327 है, 331 है, ये सब ट्रायल के दरमियान चल रही हैं अभी। तो अभी अभी देखना बाकी है कि दो और तीन वर्षों के उपरांत इनका जो एवरेज प्रोडक्शन का लेवल आता है वो कहाँ तक आता है, और कंपैरिजन हमेशा 303 से होगा। तो अगर 303 से बेहतर साबित होंगी, जैसा मुझे लगता है कि शायद हो जाएं, तो ये निश्चित तौर पे किसानों के द्वार तक पहुंचेंगी और हम उसके लिए।
साथियों, बहुत खुशी की बात, मुस्कुराते हुए सर ने बोला कि 313 भी पाइपलाइन में है, कुछ दो वैरायटीज़ के और भी नाम लिए हैं, जल्दी में मैं पकड़ नहीं पाया हूँ। और उन्होंने बोला कि जो वैरायटल कंपैरिजन होगा वो डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन से होगा। तो मैं कुछ द्वंद्व में हूँ कि 303 से ऊपर भी क्या पैदावारी आ सकती है। तो उन्होंने अभी खुद से ही कह दिया कि ये आने की संभावना है, इसीलिए ये ट्रायल मोड में है। तो फिलहाल ये कंपैरिजन चल रहा है। मैं उम्मीद करता हूँ कि भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान निरंतर डॉक्टर जी पी सिंह जी के नेतृत्व में और नए नए किस्मों को किसानों के लिए गेहूं की निकालते रहेंगे, ताकि किसानों को अधिक पैदावारी से होगा आर्थिक लाभ और संस्थान को भी मिलेगा उससे बहुत बड़ा नाम। तो मैं आपकी ओर से और अपनी ओर से डॉक्टर जीपी सिंह जी को हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार जी, नमस्कार।